सभी दोस्तों को एक बार फिर से राम राम साथियों, फिर से आपके एंटीबायोटिक और एंटीबायोटिक चाय नाश्ते में हम साथियों आप लोगों के यहाँ बिल्कुल जीके सीखने में लगे हुए हैं। रावल रतन सिंह जो घंटे लगते हैं मात्र उसको तीन चार मिनट में आपको रावल रतन सिंह समझा रहा हूं। पूरी बचत आपकी रिवीजन का शानदार सामान देके जा रहा हूं साथियों। जो जितना आप लोग लाभ उठा सको उतना ही साथियों अपना है। अब आपके ऊपर निर्भर करता है आप कितना इसमें लगातार बने रहते हैं साथियों। रावल रतन सिंह तेरह सौ दो से तेरह सौ तीन, इनके पिता का नाम आप लोगों के समर सिंह हुआ करता था और अलाउद्दीन खिलजी इनके समय अटैक करेंगे। अलाउद्दीन खिलजी ने अटैक किया तो उसकी वजह क्या है, वे वजह हमें अलग अलग मिलती है। एक वजह मिलती है कि चित्तौड़ है आपका, एक चित्तौड़गढ़ दुर्ग है, एक आपका साम्राज्य आपके सामरिक महत्व का दुर्ग है, क्योंकि चित्तौड़गढ़ का दुर्ग है साथियों। वे आपके ये कहेंगे ये जो हमारा चित्तौड़ है, चित्तौड़ यहाँ तो चित्तौड़ गुजरात और मालवा के राज, इधर देखो गुजरात है और इधर मालवा, तो गुजरात और मालवा के मार्ग में पड़ता है और इधर से आपके दिल्ली से कोई भी सुल्तान जाएगा और दक्षिणी भारत में जाएगा व्यापार करने के लिए साथियों, तो उसे यहां से गुजरना पड़ता था। इसलिए हम कह सकते हैं कि चित्तौड़ एक सामरिक महत्व का दुर्ग था और साम्राज्य विस्तार की अलाउद्दीन खिलजी की नीति थी मित्रों। दूसरा क्या है कि अलाउद्दीन खिलजी ने एक बार अटैक किया बारह सौ अट्ठानवे निन्यानवे ईस्वी में गुजरात के सोमनाथ के मंदिर पे। हालांकि उस समय रतन सिंह राजा नहीं था, रतन सिंह राजा बनेगा तेरह सौ दो में। तो रतन सिंह के पिता समर सिंह राजा होते थे और समर सिंह ने साथियों अलाउद्दीन खिलजी की सेना को दंड लेके, जुर्माना लेके, टैक्स लेके आगे बढ़ने दिया। तो वे ठसक भी कहीं कहीं अलाउद्दीन खिलजी के दिमाग में थी। तो लेकिन आपके ये बात जानेंगे साम्राज्य विस्तार की नीति है, चित्तौड़ का अपना सामरिक महत्व है, इसलिए अलाउद्दीन खिलजी चित्तौड़ पर अधिकार करते हैं। लेकिन मित्रों हम बात करें आपके मलिक मोहम्मद जायसी, मलिक मोहम्मद जायसी कुछ और कह रहे हैं, कब कह रहे हैं? पंद्रह सौ चालीस में, तब की घटना आपके तेरह सौ तीन की है, दो सौ सैंतीस वर्ष बाद कह रहे हैं साथियों। कैसे विश्वास कर सकते हैं, लेकिन किताब में लिखा है तो पढ़ना तो पड़ेगा। अरे भाई देखो, देश का नाम सिंहल द्वीप है, राजा का नाम गंधर्व सेन है, रानी का नाम चंपावती है, पुत्री का नाम पद्मिनी है और तोता का नाम साथियों हीरा मन है। यानी आपके मलिक मोहम्मद जायसी पद्मावत लिख रहे हैं शेरशाह सूरी के समय पंद्रह सौ चालीस में। देश का नाम श्रीलंका है और श्रीलंका में द्वीप है साथियों, उसका नाम सिंहल द्वीप है और वहां के राजा है, राजा का नाम गंधर्व सेन है। वहां की रानी, रानी का नाम क्या है? चंपावती, और पुत्री का नाम क्या है साथियों? पद्मिनी। वहां क्या तोता है, तोता का नाम क्या है? हीरामन। वे हीरामन तोता आपके पद्मिनी का पालतू तोता था, वहां से निकला, कैसे कैसे आया साथियों, कोई कहता है ब्राह्मण दे, कोई कहता है, लेकिन रावल रतन सिंह के पास पहुंचे। रावल रतन सिंह के एक पहले से ही पत्नी थी, उसका नाम था नागमती। नागमती को अपने आप में साथियों खूब आपको भरोसा था कि तेरे से सुंदर तो कोई हो ही नहीं सकता। स्त्री अपने आप को सुंदर समझती है, सोचती है मेरे सुंदर कोई नहीं है। तो नागमती सोचती है मेरे से सुंदर इस दुनिया में कोई नहीं है। तो नागमती ने हीरामन तोता से पूछा एक बार, अरे हीरामन तू तो चलता फिरता घूमता आया है। मित्रों लाइक और शेयर कर देना क्लास को, ठीक है, लाइक और शेयर जरूर कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, घंटे वाले निशान दबा देना।
कि ऐसा है कि आप, नागमती ने कहा कि मेरे से कोई सुंदर है हीरामन? हीरामन ने सुंदरता से जवाब दिया, अरे जिस सरोवर में कभी हंस नहीं आया वहां बगुला भी हंस होता है, जिस सरोवर में रानी कभी हंस ही नहीं आया वहां बगुला भी हंस होता है, बदसूरत होता है आपका बगुला। लोगों ने हंस देखा ही नहीं, जिस सरोवर में आए नहीं तो बगुला भी कहता है मैं अपने आप पे सुंदर हूं। नागमती की पूरी तरीके से बिगाड़ दी। तो नागमती साथियों, नागमती लाचार पड़ गई जवाब जवाब में, तो फिर पूछ लगी नागमती बताइए मेरे से सुंदर कौन है? बोले तेरे से सुंदर तो श्रीलंका में सिंहलद्वीप के गंधर्व सेन की रानी चंपावती गर्भ से जन्मी पद्मिनी है, मैं उसी का तोता हूं, बहुत सुंदर है। बताते रावल रतन सिंह आया, रावल रतन सिंह आया, यहाँ से गया और फिर विवाह करके लाया। लंबी चौड़ी कहानी लेकिन एग्जाम के हिसाब से नहीं है। और साथियों मेवाड़ में आ गया, दान दे रहे हैं गरीबों को। तो राघव चेतन जो तांत्रिक है साथियों, उसका मन किया यार है तो सुंदर लेकिन इसको प्राप्त कैसे करूं। कहा कि यार है तो सुंदर लेकिन इसे मैं प्राप्त कैसे करूं। राघव चेतन तांत्रिक को देश से क्या दे दिया, निकाला, प्राप्त करने की कोशिश की, रावल रतन सिंह ने इसको देश से निकाला दे दिया। ये खिलजी के शरण में गया और खिलजी पहले से ही तना हुआ है चित्तौड़ पे आक्रमण के, जाके उकसाया नारी के प्रति। ये कहते हैं कि कभी नारी के प्रति आसक्त नहीं हुआ, लेकिन अलाउद्दीन खिलजी यहां आसक्त कर दिया इसने। आक्रमण तो करना ही था लेकिन चलो घर का भेदी लंका डाए। मूल कारण यह है, पद्मिनी तो आपका सहायक कारण मान सकते हो साथियों। दिल्ली से रवाना हुआ, रवाना होने की ऐतिहासिक तिथि आपको पता होनी चाहिए कि आपके 28 जनवरी 28 जनवरी 1303 को आपके दिल्ली से रवाना हुआ। लगभग आठ माह तक, मैं पॉइंट टू एग्जाम बात कर रहा हूं साथियों, कहानी रोचकता लाने का प्रयास नहीं कर रहा हूं मैं। तो आठ माह आपकी गंभीरी और बेड़च नदी के संगम पर साथियों इन्होंने आपका कब्जा जमाए रखा, लेकिन बाद में जाके रावल रतन सिंह को धोखे से बंदी बनाया गया। बंदी बना के आपके कहां ले जाया गया, दिल्ली ले जाया गया। पीछे से पद्मिनी ने अपने सेनापति गौर और बादल साथियों उनके नेतृत्व में एक टीम तैयार की, सैनिकों को एकत्रित किया, उन्हें दासियों के और कपड़े पहनाए और पद्मिनी लेके कहां पहुंच गए, दिल्ली। और कहा अंतिम बार मेरे स्वामी से मिलने दी। अलाउद्दीन खिलजी ने सोचा यार आज आज तो मिल रही है, जिंदगी भर मिलती आई है, आज के बाद हमारी हो जाएगी। साथियों मिलने की अनुमति दी और वहीं से ये आपके उनको छुड़वाया, उनसे कहा रतन सिंह से बाहर ही आपकी सेना खड़ी हुई है, भागे साथियों। आकर आप चित्तौड़ तरफ आए तो पीछे पीछे कौन आ रहा है, अलाउद्दीन खिलजी आ रहा है। भयंकर युद्ध होगा, चित्तौड़ का पहला साका होगा, आगे डायग्राम समझाऊंगा। और चित्तौड़ पे 26 अगस्त 1303 क्या कर लेगा, अधिकार कर लेगा साथियों। खिलजी ने दुर्ग को अपने पुत्र खिजरा खां को सौंप दिया और दुर्ग का नाम क्या रखा, खिजराबाद रखा। इस Khizrabad very important question, Chittor दुर्ग का नाम खिजराबाद रखा, इसका उल्लेख कहां है, तो उसका उल्लेख कहां है, दाहबाई पीर की दरगाह लेख में। उल्लेख कहां है मित्रों, दाहबाई पीर की दरगाह लेख में इसका क्या है, उल्लेख है। और खिलजी के लिए ईश्वर की साया और संसार का रक्षक का है साथियों आपके फारसी लेखों में। आगे बात करें अब ये हुआ कैसे, उसके हम लोग दूसरा सिकंदर का है, उस समय का सूर्य का है मित्रों, ध्यान रखिए आप लोग। आगे बात करें हम लोग, देखिए यहाँ पे कि आप लोग अमीर खुसरो ने, ये देखिए बढ़िया क्वेश्चन बनते हैं आपके। अमीर खुसरो ने क्या कहा है, अमीर खुसरो ने खजाइन उल फुतह आपकी पुस्तक है, उसमें कहा है कि पद्मिनी की तुलना सेबा की महारानी से की, ऐसा सवाल नहीं पूछता है लेकिन कोई भरोसा नहीं है। तो दूसरा सिकंदर और उस समय का सूर्य भी ने कहा गया है। मित्रों रतन सिंह को धोखे से बंदी बनाया गया और पद्मिनी सेनापति आपके गोरा और बादल, ध्यान रखना गोरा आपके पद्मिनी, गोरा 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 चाचा है साथियों, और बादल क्या है, भतीजा है। गोरा और बादल दोनों क्या है, चाचा और भतीजा, लेकिन इनका संबंध यदि पद्मनी के साथ स्थापित किया जाए, किसके साथ, पद्मनी, चाचा भाई चाचा, तो पद्मनी के साथ इनका संबंध स्थापित किया जाए तो ये चाचा बनेगा साथियों और ये भाई बनेगा। तो आपस में ध्यान रखना, चाचा और भतीजा था, पद्मनी के साथ चाचा और भाई था, ये भी आप लोग ध्यान रखें। चित्तौड़ का पहला साका होगा तेरह सौ तीन में होगा साथियों। केसरिया आपके राजपूत योद्धा जब घिर जाते हैं तो आपके केसरी रंग के वस्त्र पहन के साथियों युद्ध करते हुए वीर गति प्राप्त होता है, उसे कहते हैं केसरिया। और रानियां हैं या तो जल में कूदकर या आपके अग्नि में कूदकर अपनी जीवन लीला खत्म कर लेते हैं, उसे कहते हैं जोहर। और साथियों दोनों मिलकर क्या कहलाता है, साका। नेतृत्व कर रहे हैं केसरिया का पुरुष और महिलाओं का नेतृत्व करेंगे आपके जोहर में, तो रावल रतन से खुद है और उसके सेनापति गोरा और बादल है। नेतृत्व पद्मनी और नागमती दोनों रानियां क्या कर रही है साथियों, यहाँ जोहर कर रही है। और देखिए कितना गजब का सवाल बना है कि हेम रतन सूरी, हेम रतन सूरी की जो रचना है उसका नाम है गोरा और बादल। तो हेम रतन सूरी की रचना, इसका नाम गोरा बादल कथा पद्मनी चौपाई है साथियों, इन पे लिखी गई है। और हेम रतन सूरी है ये आपके महाराणा प्रताप का दरबारी कवि था। चक्कर पाणे का नाम सुनोगा, वैसे महाराणा प्रताप के दरबारी कवि हैं। और डॉक्टर गोपीनाथ शर्मा ने समुच्च रावल शाखा समाप्त हो गई ये बात कहा कि यानी ये आपके रावल शाखा के क्या है, अंतिम राजा हैं। रावल शाखा के ये आपके अंतिम राजा है कौन, रावल आपके रतन सिंह है। और फिर आपको बताया मैंने अलाउद्दीन खिलजी आएगा, चित्तौड़ नाम खिजराबाद रखेगा, अपने पुत्र खिजरा खा को सौंपेगा। और खिजरा खा मालदेव चौहान, चौहान जो लंबी लंबी मूछे रखते हैं, मूछला मालदेव कहते हैं, कानड़देव को भाई है जालोर के, और बाद में उनके पुत्र हैं जैसा है बनवीर, उनको पराजित करके तेरह सौ छब्बीस में राणा हमीर है जो आपके चित्तौड़ का राजा बनता है और अपने नाम से पहले राणा लगाता है। सीरीज में लगातार बने रहना साथियों, लगातार बने रहना, सीरीज में आप लगातार बने रहना। तो ये बिल्कुल आपको देखिए सीरीज देखिए, ये देखिए आप लोग आराम से कि यहां तेरह सौ आप लोगों के तेरह सौ जो आप लोगों के तीन से तेरह से तेरह छब्बीस तक क्या कहानी रही वे देखिए आप। खिजरा खा तेरह सौ तेरह तेरह सौ सोलह तक रहा, मालदेव चौहान तेरह सौ इक्कीस तक रहा, और मालदेव चौहान के पुत्र हैं बनवरिया जैसा, इनको पराजित करके आपके राणा हमीर आपके यहाँ क्या रखेगा, नींव रखेगा सिसोदिया वंश का। तो धन्यवाद, राम राम साहब, बहुत बहुत आभार आपका।